क्याई आप जानते हैं बच्चो तालाब की तली ऊपर उठी हुई दिखाई देती हैं क्यों जब आप तालाब की पास जाते हैं और तालाब में स्वच पानी होता है तो ऐसा लगता है कि गहराई कम है लेकिन जब आप अंदर जाते हैं तो आपका पैर डूब जाता है कई बा वाली जो तली है वो उपर उठी हुई दिखाई देती है इसके पीछे रीजन क्या है तो चले समझते हैं प्रकास के बरतन से संबंदित यह कहानी है क्लास 12 की बात करें तो 12 में बच्चो चैप्टर आपका 9 है ठीक है चैप्टर 9 में प्रकास के बरतन में आप इसे तो सबसे उपर वाला भाग हम बात करते हैं कि मान की चलते हैं यह पानी का जो तली है उपर वाला तली है उपर ही वाला भाग ठीक है और भाई जमीन वाला भाग यह नीचे वाला भाग हम देखते हैं तो यहां पर हम बना देते हैं यह लो भाई यह हमारे नीचे वाला भा अब इसमें पूरे में पानी भरा हुआ है तो पानी तो बताना पड़ेगा ना तभी तो आप समझ पाओगे कि बाई तालाब है ये पूरा का पूरा तो पानी तो भर ही रहेगा हाँ सुच पानी ऐसा सुच पानी है जिसके सारे हम तालाब के तली को देख पा रहे हैं अब त प्रकास क्रणुने जिस बिंदु को देखना का हूा जयासे मैं कहता हूं कि मैं कहां से देखुना बीरल माध्यम से दिखुना। तो यह मेरा उपर वाला बिरल माद्देम है, यहां अंदर जाके तो जहांकूंगा नहीं, बाहर से ही देखूंगा, चलिए, तो यहां पर मैं थोड़ा सा, क्या बनाता हूं, नेत्र, यह किसका नेत्र है, आप लोगों में से बताना भाई, बनेगा, बनेगा, अभी नेत्र बनेगा, ऐसा, यह लो भाईया, और यह बाह वाला भाई, अब दिखने लग गया नेत्र है, अब इस नेत्र के सहारे से हम इस बिंदू को देखना चाहते है, अब बच्चों होता क्या है, थोड़ा समझेगा, यहां से प्रकास किरने चलती है, यह से माली जी पहला प्रकास किरन गया, ठीक है, यहां से दूसरा प्रकास किरन गया, और होता क्या है, जब प्रकास किरन, प्रकास किरन चलती है न बिंदू से, यह आपका सघन माद्धे में, सगन है क्योंकि अंदर क्या है जल है यह आपका बिरल माध्यम है बिरल क्या है बच्चो क्योंकि यह बायू है अब जब प्रकास कीरण सगन से बिरल में जाती है तो अभिलंब से दूर हटती है यह आपका अभिलंब है यहाँ पर भी इसका अभिलंब है तो अभिलंब से दूर हटेगी जैसे ये सीधे न जाकर के थोड़ी से टेड़ी हो गई और ये भी बच्चो ये टेड़ी हो गई ये सीधे न जाकर के टेड़ी हो गई क्यों क्यों कि अभिलंब से दूर हटी है अभिलंब से दूर हटी है अब आप लोगों को पढ़ाया गया कि कोई भी बस्तू हमें दिखाई देगी उसका प्रत्रिम में कब बनेगा जब दो क्योणे आपस में मिलेंगी अब इन दोनों क्योणों को हम पीछे बढ़ाते हैं जैसे इसको हम पीछे बढ़ाएंगे और इसको पीछे बढ़ाएंगे ठीक है पीछे बढ़ाएंगे तो लगबग यहाँ पर मिल रहा है और यहीं पर हमें यह A- दिखेगा पतलब तरी का A वाला भाग यहाँ पर मिलेगा A- पर ओके ऐसे बच्चों B वाला भाग लगबग थोड़ी से उपर यहाँ पर मिलेगा यहाँ पर आपका हो जाएगा B-S यहाँ पर आपका मिल जाएगा C-S और इनको मिलाएंगे तो एक यहाँ पर तरी नजर आएगी बच्चों कि जो नीचे वाला तली रहा वो उपर से लिगई है और हमें उठी हुई नजर आती है उठी हुई दिखाई देती है यही रिजन्स है प्रकास के अब बरतन का सबसे बहतर उधारण है आप जब एक पात्र में चड़ी डुबा दे और चड़ी ऐसा नजर आता है कि भाई थोड़ा सा लटक गया है लटका हुँ नजर आता है वास्तविक गहराई और आभासी गहराई में संबन और इसे वास्तविक गहराई हमारा यहां से यहां तक यह दि देखें तो मान की चलते ही है तो ह है लेकिन वास्तविक रूप से जो तली की गहराई है वह हमें नजर आती है यहाँ से यहाँ तक H- तो difference है ना वास्तविक और आवासी गहराई में यह difference होता बच्चो ओके ठीक है तो तालाब की तली उपर उठाई उपर उठी हुई दिखाई देती है क्यों क्यों कि बच्चो जिस बिंदू को हम देखना चाहते हैं जिस तली को हम देखना चाहते हैं वहाँ से प्रकास किरने चलती है और जब सगन से बिरल माध्य में जाती है तो अविलंब से दूर हटती है दो प्रकास किरने हम मान की चलते हैं चल रही है अविलंब से दूर हटी और बच्चो उनको पीछे बढ़ाने पर थोड़ा सा जो प्रतिविम है उपर भना तो हमें तली उपर उठी हुई दिखाई देती है देखें यहाँ पर मानलो तालाप की तली ABC में कई बिंदू हैं बिंदू A से चलने वाली किरने सगन माध्यम से बिरल माध्यम बायू में अपवरतित होती है अपवरतित मतलब क्या होता है अपवरतन का मतलब क्या है जब प्रकास किरन बच्चो एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो बिचलित हो जाती है यह बरतन कहलाता है अता अभिलंब से दूर हड़ जाती है इन किरनों को पीछे की और बढ़ाने पर यह क्योड़े A पर मिलती है अतहा A बिंदू का प्रतिव्ब A बिंदू यहाँ पर A डैस, बिंदू A का आभासी प्रतिव्ब होगा, इसी प्रकार B, C बिंदू का प्रतिव्ब B डैस C डैस पर बनते हैं, अतहा ताला लाइक करके शेयर कर देए श्री वडियों पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देए जय हिंद बंदे मातराम